नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है 24 जुलाई और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। आज बात करेंगे आलोक इंडस्ट्रीज में अपर सर्किट के बारे में, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। फ्रेंड्स, जैसा कि कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आलोक इंडस्ट्रीज के ट्रेड सेटअप के सभी मुख्य बिंदुओं पर एनालिसिस करते हुए एक अनुमान बताया था कि अब धीरे-धीरे आलोक इंडस्ट्रीज में सेलिंग क्वांटिटी कमज़ोर पड़ रही है और आने वाले एक से दो दिनों में इसमें अपर सर्किट लगने की संभावना है। फ्रेंड्स, अगर आपने इसमें निवेश किया है तो आपको दो दिन तक का इंतजार नहीं करना पड़ा, बल्कि एक दिन में ही अपर सर्किट लग गया। आपको बहुत बहुत मुबारक। फ्रेंड्स, जब एक वीडियो और बनाया था मैंने पीछे जिसमें बताया था कि आलोक इंडस्ट्रीज में चाहे जितनी गिरावट हो जाए तीस रुपये से नीचे इसके प्राइसेस को नहीं जाने की संभावना है, किंतु ये छब्बीस रुपये तक चला गया था। फ्रेंड्स, मैंने जब तीस रुपये तक इसके प्राइसेस के जाने का अनुमान बताया था तब इसकी जो ट्रेडिंग प्राइस थी वो लगभग अड़तालीस रुपीज़ के आसपास ये ट्रेड कर रहा था और उस समय मैंने ये अनुमान बताया था कि इसकी प्राइस तीस रुपये तक जानी चाहिए। जिस वीडियो को देख करके बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं उन्होंने बड़े निगेटिव कमेंट्स भी किए थे और उसमें उनके कहने का मतलब ये था कि इसकी प्राइस इतनी नीचे नहीं जा सकती, लेकिन फाइनली आपने देखा कि इसकी प्राइस लगभग छब्बीस रुपये तक नीचे चला गया। तो मेरे अनुमान से जो इसमें गिरावट थी वह दस प्रतिशत के आसपास से अधिक रही। तो फ्रेंड्स, ये शेयर बाजार है जहां एनालिसिस और अनुमानों में दस परसेंट का प्लस माइनस तो चलता ही है। फ्रेंड्स, इससे पहले भी एक मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये अनुमान बताया था कि इसकी मैक्सिमम प्राइस जो जानी चाहिए वो साठ रुपये तक जानी चाहिए और निश्चित रूप से उसी अंठावन और साठ रुपये के पास जाके रिवर्स ले लिया था और निचली स्तरों पर आना शुरू कर दिया था। तो इस प्रकार से अभी तक के जो अनुमान हैं वो बड़े ही सटीक तरीके से चल रहे हैं। तो आगे जब आज अपर सर्किट लगी है तो ये अब और आगे कहाँ तक जाएंगे, इसमें कितनी मजबूती रहेगी, इसका स्ट्रेंथ कितना रहेगा, तो इसको समझने से पहले एक बार इसके प्राइस मूवमेंट को इसके चार्ट पे देख लेते हैं। चार्ट पे जब देखने के लिए आए हैं तो सबसे पहले आरएसआई की स्थिति को देखेंगे। तो फ्रेंड्स, कल की जो एक ट्रेंड थी आरएसआई के अंदर वो बिल्कुल निगेटिव ट्रेंड थी और बिल्कुल नोज ड्राइव ट्रेंड था जो ओवरसोल्ड की तरफ इसे लेके जा रहा था। लेकिन आज की अपर सर्किट ने और आज के उठते हुए इसके प्राइसेस ने इसकी आरएसआई में थोड़ी स्ट्रेंथन दिया है, थोड़ी मजबूती दी है, जिसकी वैल्यू निकल के लगभग इकतालीस के आसपास आ रही है। तो यहाँ से इसके संकेत ये हैं कि प्राइस में मजबूती रहनी चाहिए। अब फ्रेंड्स, इसके एमएसीडी की अगर पोजीशन को देख लें तो इसकी एमएसीडी बता रही है कि प्राइस में थोड़ी थोड़ी मजबूती लौट रही है। दोनों तरफ से ये पता चल रहा है आरएसआई और एमएसीडी को देख करके कि प्राइस में हल्की मजबूती आने के संकेत मिल रहे हैं। लेकिन ओवरऑल इसकी जो अपर सर्किट है वो कितने देर सस्टेन करेगी, कितने देर रुकेगी, इस चीज़ को अगर देखना है तो सबसे पहले हम इसके कारोबार को देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ इसके पूरे ऑर्डर बुक को देख करके जो पता चल रहा है कि लगभग दो करोड़ सात लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस शेयर की अभी भी बाइंग क्वांटिटी खड़ी है और सेलिंग क्वांटिटी समाप्त हो चुका है। आज की जो ट्रेडेड वॉल्यूम है वो तीन करोड़ छः हज़ार दो सौ चौवन शेयर्स की है, जिसमें डिलीवरेबल क्वांटिटी लगभग एक करोड़ छियासी लाख तिरपन हज़ार आठ सौ बासठ शेयर की है और परसेंटेज ऑफ डिलीवरी बासठ पॉइंट वन सेवन परसेंट की है। फ्रेंड्स, अब यहाँ अपर सर्किट भी लगा है, लेकिन इस अपर सर्किट में जो मजबूती के संकेत दिखने चाहिए वो थोड़े कम दिख रहे हैं। जो अपर सर्किट चालू हुआ है ये बहुत देर तक टिक पाएगा, इसमें शक की गुंजाइश है, क्योंकि अभी तक हमने जो एक ट्रेंड देखा है कि जब भी इसमें अपर सर्किट लगता था तो डिलीवरी 100 परसेंट की लगती थी, जो यहाँ पे डिलीवरी कम दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, इसमें अब आगे क्या होने की चांसेस हैं, तो इन सारे ट्रेड सेटअप को देख करके ये लग रहा है कि जो अपर सर्किट लगने की जो ये शुरुआत हुई है ये फिर पहले के जैसा, जैसा हमने पीछे देखा कि एक बार अपर सर्किट जब लगनी शुरू हुई तो काफ़ी लंबे समय तक चली, तो वैसी स्थिति यहाँ पर होती हुई नहीं दिख रही है। तो फ्रेंड्स, फिर भी एक अनुमान के मुताबिक तीस रुपये के ऊपर इसको आ करके एक फिर से दबाव बनेगा और तीस रुपये के लेवल तक इसे निश्चित रूप से जाना चाहिए, जहां तक कि मेरा अनुमान लग रहा है। तीस रुपये के लेवल को अगर ये पार करता है तो फिर इसमें आगे चालीस रुपये और उसके बाद पचास रुपये की हम एक अनुमान कर सकते हैं, लेकिन पहला टारगेट तीस रुपये का रहेगा। तीस रुपये के टारगेट को जब पार करेगा इसके बाद ही कोई फाइनल अनुमान किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, मेरी तरफ से रही एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। इस इंफॉर्मेशन के आधार पर आप अपनी एक स्टडी करें, आप अपना एक रिसर्च करें और रिसर्च करने के बाद ही कोई फाइनली निवेश संबंधी निर्णय लें, क्योंकि वह निर्णय भी होगा आपका और उससे मुनाफा और उससे घाटा भी होगा आपका। और अगर आपको कोई एडिशनल सुझाव चाहिए तो G capital news at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हैं या seven two nine one nine six seven five zero six के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।